दोस्तों अगर आपको इस तरीके के प्रॉफिट देखने हैं अपने पोर्टफोलियो में भी, तो आपको बस कुछ नहीं करना है। ये देखिएगा टाइम प्रेडिक्शन आपको 14 मिनट में मार्केट ओपन होने से पहले बताया गया था कि अप ट्रेंड आने वाला है, आपको और कुछ नहीं करना था। और ये देखिए प्रॉफिट, तो आप देख सकते हैं, जाके ज्वाइन कर सकते हैं हमारे TELEGRAM CHANNEL को जो कि एकदम फ्री है, और ज्वाइन करिए। उसके बाद आप अपने 15 दिन बाद अपने प्रॉफिट देखिए। बड़ा अपडेट आ रहा है और मैं आपको बताता भी हूं कि लाइक जब भी कोई अपडेट जॉब से रिलेटेड आता है, यानी कि जॉब की उसमें कोई बात होती है, तो आपको और ज़्यादा अलर्ट हो जाना है। क्यों अलर्ट हो जाना है? क्योंकि आपको ये पता होता है कि जॉब की बात आ रही है तो फेड उसमें इन्वॉल्व होगा। क्या होगा? फेड उसमें इन्वॉल्व होगा। और यहाँ पे जॉबलेस क्लेम का डेटा भी देखिएगा अच्छा नहीं आया है, और अगर आप देखेंगे अदर मैन्युफैक्चरिंग का जो डेटा है वो भी अच्छा नहीं आया है। इसका मतलब ये है कि FIIs कभी भी मार्केट को ऊपर से सेल कर सकते हैं। देखिएगा FIIs क्या देखते हैं। अब देखिएगा FIIs बिल्कुल प्योरली अगर आप देखेंगे तो केवल एक चीज़ पे इन्वेस्टमेंट करते हैं कि कौन सी इकॉनमी वीक हो रही है, कौन सी इकॉनमी अच्छी हो रही है। दूसरी चीज़, उस इकॉनमी में कौन से मेजर्स अपनाए जाने वाले हैं। तो आपको पता है कि US economy multiple rate hike करेगी इस पर्टिकुलर डेटा के बाद, और आपको पता है कि जो यूएस इकॉनमी करेगा वही हमारा आरबीआई करेगा। तो आरबीआई जब देखेगा रेट हाइक की बात करेगा तो इसका मतलब मार्केट गिरेगा ही गिरेगा, और जब गिरेगा तो आपको पता है कि FIIs यहाँ पे अच्छी सेलिंग करेंगे। तो FIIs फर्दर वीक्स में देखिएगा फिर से सेलिंग जोन में आ सकते हैं, इसके लिए रेडी हो जाइए क्योंकि ये डेटा अच्छा नहीं आया है। और आपको मैंने बताया था कि जब ये डेटा आता है तो आपको इसका बिल्कुल अच्छे से एनालिसिस करना है, क्योंकि देखिएगा इंडेक्स को पंप करना बहुत आसान है, बट जैसे ही ऊपर की तरफ आपने प्रॉफिट बुकिंग नहीं करी तो वहां पे आप तुरंत टर्न अराउंड भी देखेंगे। तो देखिएगा इकोनॉमिस्ट ने यहाँ पे सीजनल एडजस्टमेंट की बात करी है। Government uses strip out seasonal fluctuation from the data, और आपको ये पता है there is still no sign that high profile layoff mostly technology sector. तो आप समझ सकते हैं अभी भी, अ, जो इकॉनमी में डिमांड है वो काफ़ी हेल्दी है, जिस कारण से बहुत बड़े हाई प्रोफाइल ले ऑफ्स नहीं हो रहे हैं। अब मैं आपको ये बताने की कोशिश करता हूँ कि इसका मतलब क्या है कि देखिएगा ये जो डेटा होता है ये बेनिफिट बताता है, यानी कि अगर आपके पास जॉब नहीं है तो आप इसके लिए क्लेम कर सकते हो और आपको उसका सरकार से बेनिफिट मिलता है। लेकिन अगर क्लेम करने वालों की संख्या क्या हो रही है, कम हो रही है, तो इसका मतलब इकॉनमी में अभी भी डिमांड बनी हुई है, अभी भी अच्छे देखिएगा जॉब है, नौकरियां हैं, सब कुछ है।
तो यहाँ पे इकॉनमी स्ट्रांग है। तो ये कम आना अच्छी बात नहीं होती है, ये बढ़कर आना अच्छी बात होती है इस करंट सिनेरियो के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो आपको मैं दिखाना चाहता हूं the number of American filing new claims for unemployment fell against last week. तो अगर आप देखेंगे फिर से ये कम होके आया है, मैंने आपको बताया था ये कम होके नहीं आना चाहिए। तो आप देखेंगे यहाँ पे pointing to the sustain labour market strength that could keep the Federal Reserve raising interest rate. तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये बढ़कर आ रहा है इसका मतलब लेबर मार्केट में अभी भी अच्छी स्ट्रेंथ बनी हुई है और फेड ये डायरेक्टली कैप्चर करता है कि लेबर मार्केट कैसा है और अनएम्प्लॉयमेंट कैसा है। तो आप देखेंगे तो यहाँ पे ये कंफर्म हो चुका है कि फेड अच्छी स्ट्रेंथ से देखिएगा क्या करेगा, रेट हाइक करेगा, क्योंकि यहाँ पे अभी भी स्ट्रेंथ बनी हुई है। और आप देख सकते हैं initial claims for state unemployment benefit drop 2000। तो आप देख सकते हैं कि पहले हफ्ते में भी गिरा था, पिछले हफ्ते भी गिरा था और इस हफ्ते भी गिरा है। और पिछले हफ्ते बहुत बड़ी गिरावट हुई थी जब ये डेटा आया था। तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 1,90,000 for the week ended Feb 25 का आया है। It was seventh straight week है जब क्लेम देखिएगा 2 लाख के नीचे रहा है। जो एस्टिमेट किया गया था वो ये किया गया था। तो आप समझ लीजिए अब एस्टिमेट ये किया गया था और आया ये है, तो आप समझ सकते हैं ये अपने में बहुत ज़्यादा अच्छा डेटा आ चुका है इकॉनमी के लिए। और इकॉनमी के लिए अच्छा डेटा फेड के लिए अच्छा डेटा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे सीधा ये इम्पैक्ट करता है आपके डॉलर इंडेक्स को। तो डॉलर इंडेक्स अगले हफ्ते जंप होते हुए आपको देखने को मिलेगा, जिसका असर पड़ेगा हमारी करेंसी पे और उसी का असर पड़ेगा BankNifty पे। तो be ready for it. Video अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.